भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय सुरक्षा के मामले में या इस पार्लियामेंट की सुरक्षा के मामले, क्योंकि पचासों बार इस तरह की घटनाएँ हो चुकी हैं, उसने कभी भी इस चीज को मुद्दा नहीं बनाया। यहाँ की जो सुरक्षा है वो केवल और केवल उसके लिए लोकसभा के अध्यक्ष, जैसे कि स्टेट में लॉ एंड ऑर्डर मुख्यमंत्री का विषय है, उसी तरह से इस लोकसभा प्रेमाइसिस का सिक्योरिटी का पूरा का पूरा विषय लोकसभा अध्यक्ष का है, लोकसभा सचिवालय का है। इसका कहीं दूर दूर तक भारत सरकार से दूर दूर तक लेना देना नहीं है कि हमने हमेशा राष्ट्रीय सुरक्षा का सवाल हो, पार्लियामेंट की सुरक्षा का सवाल हो, congress के साथ कभी राजनीति नहीं की। जो जिसका हक था वो हमने किया। आज जो congress और विपक्ष कर रहा है उसको शर्म आना चाहिए, उसको डूब मरना चाहिए और इस तरह की घटनाओं को आगे बढ़ाकर जो है वो अपना कब्र खोद रहा है। एचएम क्यों आएँगे? एचएम क्यों आएँगे? लोकसभा के अध्यक्ष का यह विषय है, लोकसभा सचिवालय का विषय है। एचएम क्यों आएँगे? एचएम को यदि आप लाते हैं तो इसका मतलब यह है कि कल को सीआरपीएफ, बीएसएफ, आर्मी सब ये लोकसभा के प्रेमाइसेस पे आने लगेगी। आप कभी कहिए डिफेंस मिनिस्टर जवाब देंगे, कभी होम मिनिस्टर जवाब देंगे। यहाँ जो है पार्लियामेंट में ये पार्लियामेंट सांसदों का है, संसद का है। आप सरकार को क्यों इन्वॉल्व करना चाहते हैं? सरकार को इन्वॉल्व करने लगेंगे तो फ्रिस्किंग होने लगेगी, सरकार को इन्वॉल्व करने लगेंगे आर्मी यहाँ आ जाएगी, सरकार को इन्वॉल्व करने लगेंगे तो हमारा आपका जो है जीना जो है लोकसभा प्रेमाइसेस में या पार्लियामेंट के प्रेमाइसेस में मुश्किल हो जाएगा। congress यही करती रही है पचास साल तक, उसको समझ में आना चाहिए। हमने कभी राजनीति नहीं की। ये सवाल भाजपा और congress का सवाल नहीं है। देश उनको अभी तक जो है धूल चटा चुका है ना, वो जिस तरह से राजनीति कर रहे हैं, राजनीति का जवाब मिलेगा उनको। और अभी तीन महत्वपूर्ण बिल हैं 140 करोड़ लोगों के लिए भारतीय न्याय संहिता, एविडेंस एक्ट, आईपीसी सभी की जो है चर्चा होनी है। 140 करोड़ लोगों के लिए कानून बदलने जा रही है। 1860 के कानून जो है माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में बदले जा रहे हैं। लोगों को हम सुविधा देना चाहते हैं, लोगों को न्याय देना चाहते हैं। करोड़ों करोड़ जो केस कोर्ट में फंसे हुए हैं उसके लिए आप ये समझिए कानून है, उसके ऊपर वो चर्चा नहीं चाहते हैं। उनका आम लोगों से लेना देना नहीं है। ये विषय ये है कि यदि ये सारी जो है सीआरपीसी, आईपीसी और एविडेंस एक्ट यदि पास हो जाएगा तो उनको लगता है कि शायद आम लोगों को जो राहत मिलने लगेगी, इससे उनकी समस्या है। वो चाहते हैं कि लोग जेल के अंदर बंद रहें, वो चाहते हैं कि 50-50, 100-100 साल के जो लिटिगेशन कोर्ट में चल रहे हैं वो चलते रहें, वो सब खत्म होने वाला है। तो आम जनता को राहत देने वाला कोई भी कानून यदि आएगा तो congress एक मौके की तलाश में रहता है और यही कारण है कि वो पार्लियामेंट को नहीं चलने दे रहे।